Uh, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि मई थर्टीन्थ को जो इंसिडेंट्स हुए थे उसके बारे में अगर आप बताएं कि क्या हुआ था उस दिन।
मैं 13 मई को सुबह 9 बजे के करीब Arvind Kejriwal जी से मिलने उनके आवास पे गई थी। मुझे वहाँ पे स्टाफ ने ड्राइंग रूम में बिठवाया और बताया कि अरविंद जी घर पे हैं और वो मुझसे मिलने आ रहे हैं। फिर दूसरी बार एक और स्टाफ आया, उसने भी मुझे यही बात बोली और मैं वहाँ बैठी हुई थी, आराम से ही बैठी हुई थी। इतने में विभव कुमार जो कि उनके पीएस थे, वो वहाँ पे धनधनाते हुए आते हैं। He entered from the door और वो चिल्लाने लगते हैं और गालियाँ दे रहे थे और उन्होंने मुझे बोला कि तेरी औकात क्या है, तेरी हिम्मत कैसे हुई हमें मना कर दे, तेरे को तो हम सबक सिखाएंगे, नीच औरत, पता नहीं क्या-क्या बोल रहे थे वो। और उस समय मैं बहुत सकपका गई और मैंने उनको बोला भी कि भाई क्या हो गया, मतलब अरविंद जी आ रहे हैं, क्या हो क्या गया। तो इतना मैंने बोला और इतने में ही उन्होंने हाथ छोड़ दिया। उन्होंने मुझे 7-8 थप्पड़ पूरी ज़ोर से मारे। मैं सोफ़े पे बैठी थी, वो सामने खड़े थे और वो मारे ही जा रहे थे। मुझे बिल्कुल समझ नहीं आया कि क्या हुआ। इतने में मैंने अपने आप को बचाने के लिए अपने पैर से उनको पुश करने की कोशिश करी। तो जब मैंने उन्हें पुश करने की कोशिश करी तो उन्होंने मेरा पैर पकड़ लिया और मुझे नीचे घसीट दिया। उसमें मेरा सर भी जो वो सेंटर टेबल है उस पे जाके टकराया। मैं नीचे गिरी और फिर उन्होंने मुझे लातों से मारना शुरू किया और मैं चीखती रही, चिल्लाती रही, मैं मदद मांगती रही और मैंने उन्हें इतनी बार बोला कि मेरे पीरियड्स चल रहे हैं, मुझे छोड़ दो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। उसके बावजूद वो आदमी नहीं माना।
वो अकेला था कमरे में?
जी, उस वक्त वो अकेले थे उस कमरे में और जब इतना ज़्यादा मुझे वो पीट चुके थे, उसके बाद मैंने किसी तरीके से अपने आप को छुड़ाया और मैं वापस सोफ़े पे जाके बैठी और मैं बहुत एजिटेटेड थी। तो मैंने तुरंत 112 नंबर पे कॉल करी। मैंने पुलिस को क्राइम रिपोर्ट करा। जब मैं कॉल कर रही थी तो उसने मुझे देखा और उसने मुझे बोला कि मैं, तुम कुछ कर लो, हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती और तुमको तो मार के गड़वा देंगे, हड्डी पसली एक कर देंगे। पर मैंने उसकी सुनी नहीं और मैंने कॉल कर दिया। जैसे ही उसने रियलाइज़ किया कि मैंने कॉल कर दिया है, वो तुरंत भागा भागा बाहर गया और सिक्योरिटी जो गेट पे खड़ी होती है उनको बुला के लेकर आया। जब सिक्योरिटी अंदर आई तो मैंने उन्हें बताया, मैं मतलब बहुत ज़्यादा एजिटेटेड थी और मैं उन्हें चीख चीख के बता रही थी कि मेरे साथ क्या हुआ। मैंने उन्हें बताया कि विभव ने कैसे लातों से, घूंसों से, थप्पड़ों से मेरी पिटाई करी है और यहीं बैठ के यहीं पे मेरी पिटाई हुई है। तो उन्होंने बोला, क्योंकि विभव ने मेरे सामने उनको बोला था कि इसको बाहर फेंको, तो मैं उनको बोलती रही। उन्होंने मे-, मेरे को समझाना शुरू करा कि नहीं आप बाहर निकलिए। मैंने उन्हें बताया कि मैंने 112 नंबर पे कॉल कर दी है, पुलिस को आने दो, ये क्राइम सीन है, यहाँ पे मेरे साथ इतनी बड़ा हादसा हुआ है, मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हूँ, मैं former Delhi commission for women chairperson हूँ, आप रुकिए, आप बस पुलिस को आने दीजिए, एक बार पुलिस आ जाए, मैं पुलिस आ जाएगी यहाँ पे, मैं फिर उसके बाद जाऊँगी। क्योंकि मैं को, मेरे को ये डर था कि मैं यहाँ से चली गई तो ये टैम्पर कर देंगे पूरा जो भी एविडेंस है, तो इसलिए मैं उनसे बार-बार आर्ग्यू कर रही थी। ये आर्ग्यूमेंट कम से कम 8 से 10 मिनट चला होगा और उसमें पूरा टाइम मैं देख रही थी विभव, अ, मुस्कुराते हुए वीडियो बना रहा था।
हम्म।
जब एंड में मुझसे मैं बिल्कुल अपना आपा खो गई कि मैं, एक तो मेरे को इतनी बुरी तरीके से पीट दिया गया, ऊपर से वो वहाँ पे आकर मुझे ही बोल रहे हैं कि आप बाहर जाओ, विभव से कोई पूछ भी नहीं रहा कि भाई तुमने क्यों मारा, कैसे मारा, ऐसे कैसे हो गया। तब मैं अपना आपा खोया और मेरे मुंह से कुछ अपशब्द निकले जो बाद में हमने देखा। एक बस 50 सेकेंड्स की क्लिप डॉक्टर करके एडिट करके उसमें से भी काट पीट के उसको, अ, टीवी चैनल्स को दिया गया इनके द्वारा और वो चलाई गई। और बाद में जब पता चला तो पुलिस का मैंने मीडिया के द्वारा ही एक स्टेटमेंट, अ, सुना कि किस तरीके से ये जो वीडियो है इसका सोर्स पूरी तरीके से फॉर्मेट कर दिया गया है। अगर वो 10 मिनट की वीडियो जो मैं चीख चीख के बता रही हूँ कि मेरे को कहाँ मारा, कैसे मारा, मेरा हाल जो अगर देख ले कोई तो वो बिल्कुल बात क्लियर हो जाएगी। तो एविडेंस के साथ भी टैम्पर करा गया।
So according to what you are saying, दो वीडियोस हैं। एक तो सीसीटीवी वीडियो है जिसमें पूरा सीक्वेंस है जो अभी तक रिलीज नहीं हुआ थ्रू द सीएम्स रेजिडेंस, और दूसरा जो विभव जी ने खुद वीडियो बनाया है वो भी है। दो, दो वीडियो सोर्सेज हैं अभी।
जी बिल्कुल, दो वीडियो सोर्सेज हैं और ये जो सेकंड वीडियो है मैं इसी का बता रही हूँ आपको कि वो वीडियो एक्चुअली पूरी वीडियो है, वो 8 9 10 मिनट की वीडियो है।
तो जब वो आपको मार रहे थे वो वीडियो ले रहे थे?
नहीं, जब मैं वापस आके बैठी, जब मैं सोफे पे दोबारा आके बैठी और मैंने 112 नंबर कॉल करा, ये बाहर गया, ये सिक्योरिटी वालों को लेकर आया।
हाँ, तब ले। हम्म।
जब सिक्योरिटी वाले वहाँ आए तब वो वीडियो लेना शुरू करा है। जब मुझे मार पिटाई कर रहे थे तो वो अकेला था कमरे में, तो वो वीडियो कैसे ले सकता है?
तो जब ये मार पिटाई हो रही थी, you were obviously screaming, कोई ऐसे साइलेंटली तो नहीं मार खा सकता। तो जब वो आपको मार रहे थे, and it is, I mean according to what you have said, It is quite gross. He, आपने कहा सात आठ बारी he kicked you on the chest, stomach, pelvis और आपके पीरियड्स चल रहे थे उस वक्त। He dragged you, your shirt was pulled up as per this, you were screaming for help. घर में और कोई नहीं था आपके मुताबिक?
मुझे बताया गया था कि Arvind Kejriwal जी घर में हैं और वो मुझसे मिलने आने वाले हैं और मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से चीख चीख के हेल्प मांग रही थी, लेकिन कोई मदद के लिए नहीं आया।
स्वाति जी, आप उनके घर कई बार जा चुके हैं, क्या हर बारी आप अपॉइंटमेंट लेके जाते थे? इस बारी शायद नहीं लेके गए, क्या उस वजह से नाराज थे? क्या हो सकता था उस दिन?
मैं अपॉइंटमेंट लेके तो हार्डली कभी गई हूँ। जब जब मैं घर गई हूँ तब तो मैंने कभी भी अपॉइंटमेंट नहीं लिया। हाँ, ज़रूर है कि अगर ऑफिस जाते हैं उनके, क्योंकि उनकी मीटिंग्स लगी हुई होती हैं और बहुत एक प्रोटोकॉल होता है, तो अगर सेक्रेटेरिएट जाते हैं तब एक बार ऑफिस पे के लिए ऑफिशियल टाइम लेके जाया जाता है।
हम्म।
लेकिन जब घर जाते हैं तो मैं ऐसे ही जाती हूँ। ये ये कहते हैं कि मैं ट्रेसपास कर रही थी, मेरे पास कोई अपॉइंटमेंट नहीं था। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि अगर मैं ट्रेसपास कर रही थी तो फिर तो गेट पे ही रोक देते, फिर अंदर से अंदर तक मैं पहली बात कैसे चली गई। और दूसरी बात जो ये कहना चाह रहे हैं कि मेरे पास कोई जी अपॉइंटमेंट ही नहीं था, तो मैं तो हमेशा ऐसे ही गई हूँ। मुझे हल्का सा इल्म भी नहीं था कि अगर ऐसे मैं मतलब आज कुछ मेरे साथ होने वाला है। और अगर उनको लगता है कि अपॉइंटमेंट लेना बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसी वक्त वहीं पे मेरे को बोल देते कि भाई बाहर चले जाओ, मैं बाहर चली जाती। मतलब आप अपॉइंटमेंट लेके नहीं आएगा कोई सो कॉल्ड, तो आप उसको पीट दोगे, और वो भी उस इंसान को जो आज तक कभी आपके घर में अपॉइंटमेंट लिए लेके आया ही नहीं। मैं तो 20 साल से जानती हूँ, वो हमारे घर आते हैं, हम उनके घर जाते हैं, तो ये तो बहुत अजीब बात है।
तो व्हाट डू यू थिंक कि जब आप you were asking for help, आप मदद मांग रही थी कि आपको पीटा जा रहा था, ऐसे तो हो ही नहीं सकता कि सीएम के घर में कोई नहीं हो और ऐसी ही पिटाई हो रही हो किसी की और कोई बाहर ही ना निकले कमरे से।
जी, वही अजीब बात है और मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से चीख रही थी, चिल्ला रही थी। सच तो यह है कि कोई मदद के लिए नहीं आया। पुलिस अब इस बारे में इन्वेस्टिगेट कर रही है कि क्या हुआ, क्यों हुआ और किसके इंस्ट्रक्शंस पे मैं पीटी गई हूँ।
हम्म।
ये सारी चीज़ों पे अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है और दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से कोऑपरेट कर रही हूँ। तो इस वक्त अब इससे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ, because it's a matter of investigation.
आप कह रही हैं किसी के इंस्ट्रक्शंस पर, यानी कि खुद ब खुद विभव में इतना इतनी जुर्रत नहीं होगी कि वो खुद पीटे, is that what you are saying?
मैं ये नहीं कह रही, मैं ये कह रही हूँ कि मेरे साथ बहुत बुरी तरीके से मार पिटाई हुई है। अब बहुत सारे सवाल उठते हैं, आ, वो जो सवाल हैं कि कैसे पिटी, क्यों पिटी, विभव ने अकेले मारा, क्या किसी के इंस्ट्रक्शंस पे मारा, ये सारी चीज़ें अब मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन है। दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से कोऑपरेट कर रही हूँ। हाँ, मैं ये भी है, लेकिन मैं किसी को क्लीन चिट नहीं दे रही, क्योंकि फैक्ट ये है कि मैं ड्राइंग रूम में थी, अरविंद जी घर पे थे और मुझे बहुत बुरी तरीके से पीटा गया। मैं चीख रही थी, चिल्ला रही थी, पर कोई आया नहीं। ये भी फैक्ट है कि आज तक इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद मेरे पास अरविंद जी का कोई कॉल नहीं आया और वो मुझसे अभी तक नहीं मिले। ये भी फैक्ट है कि इस पूरे प्रकरण में अरविंद जी उस आरोपी को पूरी तरीके से बचाते हुए दिख रहे हैं। वो उसको लेके लखनऊ घूम रहे हैं, वो उसके लिए प्रोटेस्ट पे सड़क पे उतरे। इतना तो उन्होंने मनीष जी जब अरेस्ट हुए थे उनके लिए भी नहीं करा। तो ये जो चल रहा है और पूरी तरीके से पूरी पार्टी में हर इंसान को इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि मेरा कैरेक्टर असैसिनेट करो, मेरे विक्टिम शेमिंग करो, मुझे मतलब बुरी तरीके से टॉर्चर करो। तो ये मुझे जो दिख रहा है इसको लेकर मैं किसी को भी क्लीन चिट नहीं दे रही, but definitely I want the Delhi police to investigate the matter in a very free and fair manner, because बहुत बड़े बड़े लोग हैं एंड प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए और उसके बाद जो भी सच है उसको सामने आना चाहिए।
क्या ऐसे हो सकता है कि ये वो घर इतना बड़ा है कि आप ड्राइंग रूम में आपको मारा जा रहा है और बाकी जो कमरे हैं अगर कोई उन कमरों में है तो उनको सुनाई नहीं दे रहा, ऐसे हो सकता है? क्योंकि आप जानती हैं, आप गई हुई हैं उस घर में।
तो उस घर में जब मैं गई थी तो पहले मैं डाइनिंग रूम के बाहर गेट तक गई थी। डाइनिंग रूम का गेट हमेशा खुला रहता है, तो मैं वहीं पे थी। ड्राइंग रूम और डाइनिंग रूम बिल्कुल आसपास है, तो जो वो गेट खुला हुआ था और मैं उस कमरे में ड्राइंग रूम में पिट रही थी। तो अब ये दिल्ली पुलिस बताएगी कि मैं जब इतनी ज़ोर से चीख चिल्ला रही थी तो वहाँ पे जो लोग थे वो क्यों नहीं आए या उन तक आवाज़ नहीं गई। मतलब बहुत अजीब बात है। और एक बात बताइए कि अगर आवाज़ नहीं गई तो जब मुझे पुलिस से बाहर निकाला जा रहा है, I am a member of parliament, I am the former chairperson of the Delhi Commission for Women, and on top of it मैं 2006 से इन लोगों के साथ काम कर रही हूँ, तो अगर मुझे बाहर निकाला जा रहा है तो तब तो कोई आता, तो तब भी कोई नहीं आया।
How long have you known Bibhav ji?
I know him since 2006 only.
Since 2006.
या
क्या वो बहुत करीबी रिश्ता है उनका अरविंद जी के साथ?
हाँ, स्टार्टिंग में नहीं था, लेकिन uh, अब Arvind Kejriwal जी के सबसे बड़े राजदार और सबसे uh, uh, करीबी आदमी इस वक्त विभव कुमार हैं। वो कोई मामूली पीए नहीं है। अगर आप उनका घर देखें तो उनका घर इतना आलीशान उनको घर दिया गया है, इतना तो किसी मंत्री को भी दिल्ली में नहीं घर मिला हुआ है। तो वो एक बहुत रसूखदार और बहुत पावरफुल आदमी है इस वक्त इस पूरी पार्टी में, और पूरी पार्टी उनसे डरती है और उनके ऊपर असॉल्ट का केस पहले भी हो रखा है। तो ये सब बातें हैं एंड uh, बिल्कुल लोग डरते हैं उनका, उनका जो मतलब ऐसा एक पूरी पार्टी में मैसेज है कि अगर विभव नाराज़ हो गया आपसे तो फिर आप ख़त्म हो पार्टी में।
डरती है? क्यों डरते हैं लोग? हम्म। अब इस पार्टी में पहले भी वायलेंस के इंसिडेंट्स हो चुके हैं, रफ ट्रीटमेंट, कुछ लोग ओपनली कहते हैं, कुछ लोग अ, कहते हैं कि दबे पांव चलना पड़ता है अ, अरविंद जी के आसपास। Is it a culture of violence which has been promoted right from the top? कि आप क्या मानेंगे?
देखिए, एक बार प्रशांत भूषण जी और शांति भूषण जी को भी इसी तरीके से एक मॉब के द्वारा धक्के मार के निकलवाया गया था। हम सब ने देखा था कि अभी कुछ दिन पहले एक चीफ सेक्रेटरी को भी ड्राइंग रूम में ही पीटने का एक बहुत गंभीर आरोप लगा था। और तीसरा मेरे साथ ये इंसिडेंट हुआ है। अभी तक मुझे कभी ऐसा लगा नहीं, लेकिन जब मेरे साथ खुद हो गया है और मैं इतनी बुरी तरीके से पीटी गई हूँ, तो अब मेरे पास अब क्या बोलने को बचा है। फैक्ट तो यही है कि मेरे को बहुत बुरी तरीके से मारा है, और अगर शायद इतना नहीं मारते तो मैं शायद वो कॉल क्यों करती, मतलब what is my motive.
I am going to run the video. आपको नहीं देखना हो तो आप ना देखें, पर अपने व्यूअर्स के लिए I am going to run it, you don't need to look at it. उसमें जो वीडियो में जो दिखता है, it is not very clear about the room. There is a shaky video जो रिलीज़ हुआ है, अभी तक सोर्सेज नहीं पता, it was leaked to the media, तो हम भी नहीं कह सकते ये uh, किसने रिलीज़ किया है, बट इट्स ऑब्वियस कि अगर सीएम के घर के अंदर का वीडियो है तो somebody close to the CM और close to the security personnel have released this video. अब इस वीडियो uh, में जो हुआ है, um, after this you make a call to the police. पहले आप कहते हैं सीएम और विभव ने पिटवाया, फिर जी।
मैम एक सेकंड, सो ये जो वीडियो है, ये जब मैं पिट चुकी थी, मैंने 112 के ऊपर कॉल कर दी थी, उसके बाद जब विभव ने ये देखा कि ये 112 की कॉल हो गई है, उसके बाद वो भाग कर गया, सिक्योरिटी वालों को गेट से लेकर आया, और जैसे ही सिक्योरिटी वाले घुसे हैं उसके बाद इसने वीडियो बनानी शुरू करी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर मैम वो जो वीडियो है वो कम से कम 8 से 10 मिनट की वीडियो है, जिसमें मैं सिक्योरिटी वालों को चीख चिल्ला के बता रही हूँ कि मेरे को कैसे मारा गया है, मुझे कहाँ कहाँ मारा गया है, मुझे कैसे लातों घूसों से मारा गया है।
हम्म। वो नहीं रिलीज हुआ। हम्म।
मैं सिक्योरिटी वालों को बता रही हूँ कि 112 नंबर पे मैंने कॉल कर दी है और पुलिस को आने दीजिए, पुलिस एक बार आ जाएगी मैं यहाँ से चली जाऊँगी, because otherwise they will tamper with the evidence.
हम्म, हम्म।
ये सारी चीज़ें मैं 8-10 मिनट तक पिटने के बाद चीख चीख के बोल, बोल रही हूँ।
लेकिन सिक्योरिटी वाले, क्योंकि वो तो विभव ने उनको बोल दिया था कि इसको उठा के फेंक दो, तो वो तो सुन ही नहीं रहे थे मेरी बात। एंड में जब मैं बिल्कुल अपना आपा खो चुकी थी, मुझे दिख रहा था कि वो मुस्कुरा के वीडियो बना रहा है, फिर भी मैं अपना आपा खो चुकी थी, तब मैंने जब अपशब्द बोले तो बस वो जो पूरा एक छोटा सा पोर्शन है, बस उसको मीडिया में सिलेक्टिवली लीक किया गया।
हाँ, दो चीज़ें, एक तो आपका अपशब्द और दूसरा आ, आपका वो जो आपने पुलिस को बताया। जो जो अपशब्द वाली बात है, आ, दो वीडियोज़ हैं, एक तो अपशब्द वाली और दूसरा जो आप चल के जा रही हैं, which we'll also play, आप नहीं देखना चाहें तो ठीक है।
right.
जो आप चल के जा रही हैं उसमें जो आम आदमी पार्टी के कुछ लोग हैं वो उन्होंने प्रेस को बताया कि वो तो she is walking out normally, वो ना तो उनके कपड़े फटे हुए हैं क्योंकि आपने कहा था आपका शर्ट ऊपर किया था, and she is not limping क्योंकि आपने कहा था कि आप you were kicked, तो वो लिम्पिंग नहीं है। पर एक women, there are two women in the video जो आपको एस्कॉर्ट करके बाहर लेके जाते हैं एंड आप पॉइंट कर नहीं है towards somebody, and there are two three men who are standing around you and they are also just watching you. तो वो कह रहे हैं कि अगर आपको इतनी बुरी तरह पीटा जाता, again I am very sorry I am raising these issues because जो वायलेंस विक्टिम्स होते हैं it is very disturbing to see those visuals and to relive that incident. So I am extremely apologetic, मैं आपसे पूछ रही हूँ, but just so that this can be sorted out कि जब आप you have worked with several victims of violence, इसलिए मैं आपसे पूछ रही हूँ, क्या can somebody walk like this normally after being beaten so brutally?
Ma'am, सबसे पहले मैं प्रीवियस क्वेश्चन पे एक क्लैरिफिकेशन और देना चाहूँगी। मैं जब अपशब्द बोल रही थी वो ही पोर्शन उन्होंने कट करके रिलीज़ करा है।
Hmm
मैं सिर्फ ये जानना चाहती हूँ कि विभव खुद ही बैठ के वीडियो बना रहे थे, तो वो पूरी की पूरी वीडियो कहाँ है? पुलिस ने मीडिया को ये इन्फॉर्मेशन दी है कि जो इनके फ़ोन हैं ये फॉर्मेट कर चुके हैं और वो वीडियो का अभी तक सोर्स भी पता नहीं चल रहा।
hmm
तो सिर्फ मेरा ये सवाल है कि अगर जो इंसान सही है और सामने वाला कुछ गलत कर रहा है और तुम्हारे पास इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो भी है, तो तुम उसको ओरिजिनल पुलिस को क्यों नहीं दोगे अपने आप को बचाने के लिए? तो एक मेरा ये सवाल है। दूसरा, आपने जो मुझसे बोला मैम, मैंने दिल्ली महिला आयोग में एक लाख सत्तर हज़ार से ज़्यादा केसेस में सुनवाई करवाई है। साठ हज़ार सेक्सुअल असॉल्ट सर्वाइवर्स की हम लोगों ने काउंसलिंग करी है। दो लाख कोर्ट केसेस से ज़्यादा में हमने हियरिंग्स करवाई हैं। जब कोर्ट में हियरिंग्स हो रही थी सेक्सुअल असॉल्ट सर्वाइवर्स की, तो हम वहाँ पे, हमारे लॉयर्स वहाँ पे खड़े थे, उनकी मदद कर रहे थे।
अपने पूरे नौ साल के कार्यकाल में मैं हज़ारों सर्वाइवर्स से मिली हूँ और हर तरीके के सर्वाइवर से मिली हूँ। डोमेस्टिक वायलेंस, सेक्सुअल असॉल्ट, हम लोगों ने ढाई हज़ार से ज़्यादा तो रेस्क्यू ऑपरेशंस करे हैं, जिनमें से बहुत सारे ऑपरेशंस मैंने लीड करे हैं और उन लड़कियों को सेक्स ट्रैफिकर्स के भी चुंगल से हम लोग निकाल के बाहर लेकर आए हैं। तो मेरा इतना काम है, पर मैं जब भी किसी भी सर्वाइवर से मिली, एक चीज़ हर सर्वाइवर के लिए कॉमन होती है, जब वो अपनी आवाज़ उठाती है तो उसकी आवाज़ कोई नहीं सुनता। पूरा समाज उसकी तरफ देखकर उंगली उठाता है कि ज़रूर इसी ने कुछ गलत करा होगा। तो ये मेरी कहानी नहीं है, ये पूरे देश में हर लड़की जो अपनी आवाज़ उठा देती है उसकी कहानी है। मैं निर्भया की मम्मी से मिली थी और उन्होंने एक बात बोली थी जो मैं ज़िंदगी में कभी नहीं भुला सकती। उन्होंने मुझे ये बोला था कि कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि अच्छा हुआ मेरी बेटी अब ज़िंदगी दुनिया में नहीं है, क्योंकि जो इस देश में न्याय पाने की ज़िल्लत है ना, कम से कम वो तो उसको नहीं देखनी पड़ रही। निर्भया से भी पूछा गया था कि तुम बस में क्यों गई, ऑटो में क्यों नहीं गई, रात में क्यों गई, दिन में क्यों नहीं गई, वो लड़का कौन था। तो इस तरीके की जो विक्टिम शेमिंग है ये हर लड़की के साथ होती है, ये कोई नई बात नहीं है। अब जो उनके सवाल हैं वो ये कहते हैं कि सीसीटीवी फुटेज में तो देखो कैसे चल रही है, सीधी चल रही है, वो जो एडिटेड वीडियो है उसमें तो देखो आराम से बैठी है। तो मुझे एक बात बताइए, जब आपके साथ मार पिटाई होती है तो आपका फर्स्ट रिएक्शन क्या होता है? You are very agitated. Obviously there is pain, but there is agitation which takes you over. There is a very high adrenaline also running through your body. आपको अगर कोई गोली भी मार दे तब भी आप उठ के भागते हो, क्योंकि आपको अपने आप को बचाना भी है और आपको न्याय भी पाना है। तो ये कहना कि देखिए सीसीटीवी फुटेज में ये ऐसे चल रही है, पहली बात तो जहाँ तक दिल्ली पुलिस ने जो मीडिया में से बातचीत हुई है उसमें तो मीडिया में ये चल रहा है कि सीसीटीवी फुटेज तो अभी दिल्ली पुलिस के पास ही नहीं पहुँचे। तो क्या ये सीसीटीवी फुटेज बिल्कुल करेक्ट है? क्या ये डॉक्टर्ड है? And on top of it, मैं अभी चल रही हूँ और चार दिन बाद मैं लिम्प कर रही हूँ, तो किसी को भी जिसको भी चोट लगी होगी उसको ये समझ आएगा कि जब चोट गरम गरम होती है उसमें इंसान दौड़ भी जाता है, अरे फ्रैक्चर भी हो जाता है तब भी इंसान दौड़ जाता है। और जब वो चोट सेटल करती है और जब आप एक्चुअली रियलाइज़ करते हो कि आपके साथ क्या हो गया, मतलब तब जाके वो दर्द उभर के आते हैं। तो ये कहना कि वो तेज़ चल रही थी फिर बाद में वो देखो लिम्प कर रही है, मुझे लगता है इससे बुरी विक्टिम शेमिंग क्या हो सकती है। दुख इस बात का है कि दिल्ली की महिला मंत्री ये कहती हैं कि देखो इसके तो कपड़े नहीं फटे, देखो इसके तो सर नहीं फूटा, तो बस अब इसी की कसर रह गई थी, वो भी करवा देते। And on top of it, मैंने कब एफआईआर में कह दिया कि मेरे कपड़े फट गए? मैंने कब एफआईआर में कहा कि मेरा सर फट गया जी, मैं खूनम खून हो गई? एग्जैक्टली जो मेरे साथ हुआ है, वर्ड टू वर्ड बिल्कुल मैंने वही लिखा है। मैंने ना आगे लिखा ना पीछे लिखा। और मैं अगर गलत हूँ, मेरा, मैं बिल्कुल तैयार हूँ, मेरा पॉलीग्राफ टेस्ट मैं चाहती हूँ कि पुलिस करे, उससे सब क्लियर हो जाएगा। मैं बिल्कुल चाहती हूँ कि पुलिस मेरा पॉलीग्राफ टेस्ट कर ले, क्योंकि मैं इस आरोप के साथ कैसे ज़िंदा रहूँ जिस लड़की ने हमेशा और लड़कियों को हिम्मत दी लड़ने के लिए, आज उसी को तुमने पूरी दुनिया के सामने ऐसे दिखाया कि ये तो झूठे आरोप लगाती है। तो मैं इसके साथ कैसे ज़िंदा रहूँ? ये तो पूरे विमेंस मूवमेंट के कॉज के लिए बहुत बड़ा धक्का है। So I am willing to do anything to tell that it is it is actually the truth.
When you made the call to the police, uh, तो उस वक्त दो तीन अलग अलग uh, बयान थे। सीएम और विभव ने पिटा पिटवाया, सीएम ने विभव से पिटवाया, विभव ने अकेले पीटा। Have you given a clean chit to Arvind Kejriwal की उन्होंने कुछ नहीं किया, उन्होंने विभव ने अपने आप किया है? Who did what?
देखिए, मैं किसी को भी क्लीन चिट नहीं दे रही। सच्चाई तो ये है कि मेरे को अरविंद केजरीवाल जी के ड्राइंग रूम में बहुत बुरी तरीके से लातों और घूंसों और थप्पड़ों से मारा गया और ये बात एमएलसी में भी निकल कर आई है। चा
MLC just for viewers, medico legal case. हाँ जी।
तो इतनी इतनी मेरे को मतलब चार दिन बाद मेरी एमएलसी हुई, उसमें भी मेरी इंजरीज निकल कर आई हैं। तो ऐसी सिचुएशन में जब मुझे इतनी बुरी तरीके से पीटा जा रहा है और मैं चीख चिल्ला के मदद के लिए मांग कर रही हूँ और मैं ड्राइंग रूम में ही हूँ और घर में और भी लोग हैं और कोई मेरे को बचाने नहीं आया, तो मैं कैसे किसी को क्लीन चिट दे सकती हूँ? नंबर वन। नंबर टू, जब जैसे ही मैंने कंप्लेंट फाइल करी, पूरी की पूरी पार्टी को मेरे खिलाफ उतारा गया। बार बार मेरा कैरेक्टर असैसिनेशन करा गया, बार बार मेरा विक्टिम शेमिंग करी गई, एडिटेड वीडियोस जो अब कहते हैं जी सोर्स ही नहीं है, उनको मीडिया में लीक करा गया, सीसीटीवी फुटेज बता रहे हैं कि गायब करे गए, वो जो आरोपी है उसको दोबारा क्राइम सीन पे बुलाया गया और फिर वो टैम्पर करेगा एविडेंस और या नहीं करेगा।
Why you saying बुलाया गया? क्या वो खुद नहीं जा सकता था?
वो कैसे जा सकता है अगर कोई उसको अंदर ना आने दे तो?
तो
ये सीएम हाउस की बात कर रहे हैं हम।
हम्म।
एंड ये भी पता है कि दो महीने पहले उसका he is no longer the PS. तो ऐसी थोड़ी ना, आप जाके देख लीजिए, कोई भी जाके देख लीजिए, क्या सीएम हाउस में कोई भी ऐसे ही घुस सकता है?
हम्म।
भाई मैं भी अंदर तक अगर ड्राइंग रूम तक गई तो मेरे को एंट्री दी तभी तो मैं अंदर गई, नहीं तो मुझे गेट पे ही रोक देते, मैं गेट से ही चली जाती।
फिर आपके बयान अलग अलग क्यों थे कि सीएम ने पिटवाया, Uh, you know the three things that you said, Vibhav, CM और विभव ने पिटवाया, विभव से पिटवाया गया, विभव ने अकेले पीटा।
सो, जो फर्स्ट टू कॉल्स हैं, पहली बात तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं जब 112 नंबर पे कॉल कर रही थी वो वहीं खड़ा था।
हम्म।
मैं बहुत एजिटेशन और डर में थी कि मेरा फ़ोन खींचेगा और मुझे फिर पीटेगा।
हाँ।
तो उसमें मैंने उस समय बहुत एजिटेशन में और बहुत डर में, and I was already in pain and trauma, तो मैंने दो बातें बोली हैं, मुझे नहीं पता कि वो एक बोली है दो बोली है, मैं उसको लेके I am not very sure, क्योंकि मुझे ऐसा लगा, वही मेरे को लगता है, मेरे को ऐसा लगा कि शायद एक कॉल मेरी लगी नहीं, मैंने इसलिए दोबारा बोला।
And two calls? हाँ। हम्म।
बट उस समय मैंने यही बोलने की कोशिश की कि अरविंद जी ने विभव से मुझे पिटवाया, क्योंकि उस समय मुझे यही उस वक्त I I felt that.
हम्म। हम्म। Okay.
But at the end of the day today I have filed a proper complaint and उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है।
Hmm. Hmm.
और मैं अब इस बारे में कि मेरे को किसने पिटवाया, क्यों पिटवाया, कब पिटवाया, मैं अब इसके बारे में बात नहीं करूँगी, because there is an investigation that is ongoing and I would like to participate in it.
Okay. What what was the delay? You know, आप कमरे, आप अपने घर गए और उसके बाद, I mean, you worked with so many victims, you know this, that sometimes immediately नहीं complaint होता, you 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 feel alone or whatever the reason. Uh, it took a lot of persuasion for you, for people to get you to come out and speak about it. What was that trigger कि आप बोले नहीं, and what was the trigger जब आप बोले? वो delay क्यों हुआ?
जी, मैं अरविंद जी के घर से निकलकर जब पुलिस स्टेशन पहुंची, सिविल लाइंस पुलिस स्टेशन, तो वहाँ पे एसएचओ के सामने मैं बहुत बुरी तरीके से रो रही थी।
हम्म।
मैं फूट फूट के रो रही थी और मैंने उन्हें सब बताया कि मेरे साथ क्या क्या हुआ। पर उसी वक्त एक तो जो पेन और ट्रॉमा है वो सिंक इन कर रहा था।
हम्म। हम्म।
उसी वक्त मेरे पास मीडिया के बहुत सारे कॉल्स आने लग गए।
हम्म।
जैसे ही मैंने मीडिया के कॉल्स देखे मैं घबरा गई, क्योंकि मुझे इस बात की डर लगा कि इलेक्शन का टाइम है and I don't want to politicise what happened to me. So at that moment I decided that I will leave.
हम्म।
तो मैं घर गई। उसके बाद पार्टी के वरिष्ठ नेता मेरे घर आए, मुझे बोला गया कि पार्टी इसके ऊपर एक्शन लेगी, सख्त से सख्त एक्शन लेगी, क्योंकि उन्होंने मेरी हालत देखी।
हम्म। हम्म। They came inside your house?
Yes, they did.
कितने लोग आए थे?
थे कुछ लोग।
ओके। उस टाइम वो they had sympathy with you?
तो They had, because अगर आप देखें तो संजय सिंह जी आए थे मेरे घर पे, उन्होंने मेरा हाल देखा, उन्होंने देखा कि जो लड़की एक फाइटर है हमेशा, आज वो एक विक्टिम बन गई। उन्होंने वो सब कुछ देखा। मैं रो रही थी, मैं पेन में थी और मैं बार बार सबको बता रही थी कि मेरे साथ क्या हुआ। उन्होंने मेरा हाल देखकर वो अरविंद जी के घर पे भी गए उन्होंने विभव से भी बातचीत करी, ऐसा उन्होंने मुझे बताया। और उसके बाद सब कुछ देखकर अगले दिन उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करी जिसमें उन्होंने ये बात मानी कि स्वाति इस देश में महिलाओं के लिए एक बहुत मुखर आवाज़ है और उसके साथ बहुत ज़्यादा मारपीट हुई और इसीलिए अरविंद जी संज्ञान ले रहे हैं और अरविंद जी विभव के खिलाफ एक्शन लेंगे।
Press conference. Hmm. Hmm. Hmm.
ये प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरे देश ने देखी है। मुझे बोला गया कि आप कंप्लेंट मत कीजिए, हम एक्शन लेंगे। पर अगले ही दिन हमने देखा कि किस तरीके से विभव कुमार लखनऊ में इन लोगों के साथ दिखे। मैं जब उस दिन, जिस दिन मैंने कंप्लेंट करी, मैं जब उठी तो मैंने, मेरे माइंड में सबसे पहले ये थॉट आया कि मैंने इतनी हज़ारों लड़कियों को, लाखों लड़कियों को जब वो मेरे पास आती थीं और इतने घिनौने क्राइम्स के साथ मेरे पास आती थीं, मैंने उन्हें हमेशा हिम्मत बंधाई और मैंने उन्हें हमेशा ये बोला कि चाहे कुछ हो जाए, चाहे पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए, तुम लड़ो और चाहे अकेले लड़ना पड़े तुम लड़ो। तो मुझे जब मैं उठी तो मुझे एक इतनी इतनी ग्लानी की फीलिंग हुई कि मैंने इतनी महिलाओं के को हिम्मत दी और उन्होंने इतनी बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ मेरे कहने पे लड़ी और मैं क्यों नहीं कंप्लेंट फाइल कर रही। I have to file a formal complaint because it is a criminal case. ये कोई ऐसा केस नहीं है जिसको a party can brush it off under the carpet. तो इसलिए मैंने उस दिन कंप्लेंट फाइल करी और मेरे अंदर ये थॉट बार बार आ रहा था कि जो आदमी इतनी हिम्मत दिखा सकता है कि वो सीएम के ड्राइंग रूम में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को, former chairperson of Delhi commission for women को इतनी बुरी तरीके से पीट दे, तो वो एक आम महिला के साथ क्या करेगा। Those thoughts came into my mind and by then I had gathered enough strength and मैंने ये डिसाइड किया कि मैं फ़ाइट करूँगी और मैं कंप्लेंट करूँगी। मुझे बोला गया था कि अगर तुमने ये कंप्लेंट फ़ाइल कर दी तो पूरी पार्टी तुम्हें अकेला कर देगी। मुझे बोला गया था कि पूरी पार्टी तुमको बीजेपी का एजेंट बना देगी। मुझे बोला गया था कि कोई मेरे साथ नहीं खड़ा होगा। फिर भी मैंने ये नहीं सोचा कि मेरा क्या होगा, मेरे करियर का क्या होगा, मेरे साथ ये लोग क्या करेंगे। मैंने सिर्फ ये सोचा कि जो चीज़ मैंने सारी महिलाओं को बोली है कि आप हमेशा सच के साथ खड़े हो, आप सच्ची सच्ची कंप्लेंट करो, लेकिन आपके साथ अगर कुछ गलत हुआ है तो आप ज़रूर लड़ो, तो आज मैं खुद कैसे नहीं लड़ सकती। So there was only one thought in my mind and that is why I filed a formal complaint. And जो उन लोगों ने मुझे डराया था और जो उन लोगों ने मुझे बोला था वो एक्चुअली सच निकला, क्योंकि जैसे ही मेरी कंप्लेंट हुई उसके बाद all hell has broken loose in my life.
In what way?
पूरी पार्टी को मेरे खिलाफ उतारा गया है। हर दिन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, हर दिन ये बोला जाता है कि मैं बीजेपी की एजेंट हूँ। मुझे एक बात बताइए, मैं 9 साल से तो पब्लिक लाइफ में हूँ, उससे पहले मैं 2006 से काम कर रही हूँ, लेकिन मैं बैक एंड पे काम करती थी। मैं 2015 से तो सबके सामने काम कर रही हूँ। मैंने कितने बड़े-बड़े मुद्दे इस देश में बिना डरे उठाए हैं। हर पार्टी जहाँ पे मुझे गलत लगा मैंने उसके खिलाफ एक्शन लिया है। तो मैं आज बीजेपी की एजेंट बन गई। जिस दिन तक मैंने कंप्लेंट नहीं फाइल करी उस दिन तक मैं लेडी सिंघम थी। मैं इस देश की सबसे महिलाओं में सबसे मुखर आवाज़ थी। और जैसे ही मैंने एक ऐसे आदमी के खिलाफ कंप्लेंट फाइल करी जो पार्टी में बहुत ज़्यादा रसूख रखता है, जो सबका चहेता है, उस आदमी के खिलाफ जैसे ही मैंने कंप्लेंट फाइल करी तो मैं बीजेपी की एजेंट बन गई। ये बोला जा रहा है कि बीजेपी ने मेरे को डराया कि मेरे खिलाफ जो केस है उसमें वो पता नहीं क्या कर देंगे, ऐसा तो महिला मंत्री बोल रही हैं आतिशी।
आतिशी।
और आप ये देखिए कि वो केस क्या है। वो 2016 में मेरे खिलाफ केस फाइल किया गया है, बिल्कुल फर्जी केस है, उस केस में कोई मेरिट नहीं है। उसके बाद 2017 में चार्जशीट भी हो गई है। मैं कभी उस केस में अरेस्ट भी नहीं हुई और मैं अरेस्ट हो भी नहीं सकती क्योंकि चार्जशीट फाइल हो चुकी है। उस केस के हो जाने के बाद दो बार और मुझे टेन्योर दिल्ली महिला आयोग का दिया गया, सीएम साहब द्वारा भी और एलजी साहब द्वारा भी। तो ये बात तो बिल्कुल क्लियर है कि वो बिल्कुल फर्जी केस है। डेढ़ साल पहले हाई कोर्ट ने उस केस में स्टे लगाया है और वो स्टे में हाई कोर्ट ने ये बात मानी है कि जब कोई पैसे का लेन देन ही नहीं हुआ तो काहे का करप्शन। तो जिस केस में ऑलरेडी हाई कोर्ट स्टे दे चुका है उस केस की वजह से मैं डर जाऊंगी। मुझे लगता है पूरे देश को ये बात याद होगी कि जब पिछली बार, पिछले साल मैं मणिपुर गई थी, वहाँ पे बिल्कुल वॉर जोन जैसे हालात थे। मैं जब वहाँ पहुँची, गोलीबारी इधर उधर सब जगह चल रही थी। अकेली अपनी एक साथी और दिल्ली महिला आयोग की मेंबर वंदना सिंह के साथ मैं वहाँ पहुँची थी। जब हम वहाँ पहुँचे, ए के फोर्टी सेवन लेके लोग घूम रहे थे, गोलियाँ चल रही थीं, बिना सिक्योरिटी के, बिना बुलेट प्रूफ जैकेट के, बिना बुलेट प्रूफ गाड़ी के। वहाँ पर तब तक चीफ मिनिस्टर भी नहीं पहुँच पाए थे। मैं, हम लोग अकेले गए। तो जो लड़की मरने से नहीं डरती वो एक फर्जी केस से डर जाएगी। किस तरीके की बातें की जा रही है? मेरे नौ साल के कार्यकाल में कितनी बार डेथ थ्रेट्स मिले, कितनी बार रेप थ्रेट्स मिले। मेरे को सिक्योरिटी भी नहीं है मेरे पास, पर फिर भी मैं लड़ती रही, अकेले लड़ती रही और मैं डर जाऊंगी।
Was Arvind Kejriwal with you in the sense that he supported you जब आप ऐसे लड़ती थी? Do you feel let down?
Your friends in the party, but a person with whom you have worked for almost two decades. Do you feel that let down by him?
2006 में मैंने अपनी इंजीनियरिंग ख़त्म करी थी और मैं देश के लिए कुछ करना चाहती थी, मैं लोगों की सेवा करना चाहती थी। मैं Arvind Kejriwal जी से मिली और 2006 से उनके साथ काम कर रही हूँ। सात साल तक मैं झुग्गियों में रही हूँ और मैं झुग्गी में ही रहती थी, मैंने अपना घर भी छोड़ दिया था। और मैं जहाँ रहती थी वहाँ पे मैंने सूचना के अधिकार पे लड़ाई लड़ी, राशन की लड़ाई लड़ी, महिलाओं के लिए लड़ाई लड़ी। और जब इंडिया अगेंस्ट करप्शन का मूवमेंट हुआ तो उस पूरे मूवमेंट में बहुत बड़े-बड़े लोग जुड़े। एक तेईस मेंबर की कोर कमेटी बनाई गई और उस कोर कमेटी की यंगेस्ट मेंबर मैं थी। पूरा बैक एंड मूवमेंट का मैं संभालती थी, कभी सामने भी नहीं आई, हमेशा पीछे से मैंने काम करा, इतना संघर्ष करा है। उसके बाद दिल्ली महिला आयोग में आई, पूरे देश ने देखा है कि कैसे कितनी बार अपनी पार्टी से भी मैंने बहुत तीखे सवाल पूछे और मैंने काम करा। मैं ये संघर्ष के साथ आज मैं जहाँ पे हूँ वो बनी, पर आज मैं बहुत आहत हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ। जिन लोगों के साथ मैंने इतने साल काम किया, उन्होंने जब मेरे को इतनी बुरी तरीके से पीटा गया तो मेरा साथ नहीं दिया, मुझे अकेला कर दिया। आज मैं पूरी तरीके से अकेली हूँ, मेरे साथ कोई नहीं है, क्योंकि बीस साल से मैं जिस पार्टी में काम कर रही हूँ वही पार्टी में मेरे दोस्त भी हैं। मेरे एक एक दोस्त को कॉल करके धमकाया जा रहा है कि अगर उसके साथ दिख गए, अगर उसके साथ कोई उसके फेवर में ट्वीट तक कर दिया तो तुमको छोड़ेंगे नहीं, तुम्हें पार्टी से निकाल दिया जाएगा। तो पूरी तरीके से अकेला कर दिया मुझे और मेरे परिवार को, इतने रिस्क पे डाला। यहाँ तक हुआ कि मेरी जो, मेरे पास कोई गाड़ी नहीं है, लेकिन मेरे जो रिलेटिव्स हैं जिनके साथ रह रही हूँ उनके पास गाड़ियाँ हैं, तो उनकी गाड़ी से मैं अलग-अलग जगहों पे गई अभी 164 स्टेटमेंट कराने, तो उनकी गाड़ियों की डिटेल्स भी फ्लैश करे गए। हद कर दी। मेरे सारे दोस्तों को कॉल कर कर के बोला जा रहा है इसकी कोई पर्सनल वीडियो दो, इसकी कोई पर्सनल फ़ोटो दो, डांस करते हुए वीडियो दो, कुछ भी दो, कुछ भी निकालो। यूएस गई थी तो यूएस में जहाँ पे आम आदमी पार्टी वॉलंटियर्स के साथ रुकी, उनको फोर्स कर कर के प्रेशराइज करा जा रहा है कि कोई तो वीडियो निकाल के दो, कुछ तो दो। तो पूरी की पूरी मशीनरी को और एक पूरे के पूरे ट्रोल मैकेनिज्म को मेरे ऊपर छोड़ दिया गया है। तो मैं इस वक्त बहुत ज़्यादा आहत हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ कि मैं आज इतनी लड़ाई लड़कर भी, क्योंकि मैं सत्ता के सामने नहीं झुकी, क्योंकि मैं ऐसी नहीं हूँ कि मुझे पावर और बाकी चीज़ों से चुप कराया जा सके, मैं सिर्फ अपने सच के लिए लड़ी, तो आज मेरी ये हालत कर दी गई है कि मैं बस अकेली हूँ, मेरे साथ कोई नहीं है।
You were talking about uh, uh, going to America and uh, you know how the uh, the Aam Aadmi Party is asking people in America volunteers से कि पता करें। अब आम आदमी पार्टी के बहुत से वॉलंटियर्स जो हैं अमेरिका में हैं, वो they help the party, they help Arvind Kejriwal. Um, बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि शायद इसमें uh, Vibhav knows, Vibhav ji knows about foreign funding and he knows too much about the funding which has come in from different parts of the world. And that is what makes him so powerful and so imperative to have next to him. इसलिए शायद केजरीवाल जी विभव के अगेंस्ट कुछ नहीं कहेंगे, चाहे जो मर्जी विभव ने किया हो। क्या ये हो सकता है?
इसमें तो कोई शक नहीं है कि विभव उनका बहुत राजदार है और जो भी है सब विभव को पता होता है, इसमें तो कोई शक की बात नहीं है। आ, क्या हुआ, क्यों हुआ, किस लिए वो उनको बचा रहे हैं, ये तो अब इन्वेस्टिगेशन का मैटर है।
हम्म।
जिस तरीके की मेरी विक्टिम शेमिंग और कैरेक्टर असैसिनेशन करा जा रहा है और जिस तरीके से मुझे बार बार इंटिमिडेट कराया जा रहा है, मेरे हिसाब से ये किसी को भी शोभा नहीं देता। मैं ये भी बोलना चाहूँगी, क्योंकि मैंने देखा कि कैसे एक मेल मंत्री सौरभ भारद्वाज, उन्होंने एक ट्वीट को रीट्वीट करा। ट्वीट पार्टी के बहुत एक one of the important handles से ट्वीट करवाया गया, जिसमें ये लिखा था कि देखिए, मेरी फ़ोटो दिखाई गई कि देखिए इसकी शर्ट में बटन नहीं है। तो जो मेल मंत्री हैं वो ये कहते हैं कि हम तो यही कह रहे हैं, देखिए नहीं है, यही तो इसी तरीके से तो कॉन्ट्रडिक्शंस हैं जो केस ख़त्म हो जाएगा क्योंकि केस झूठा है। मैं ये जानना चाहती हूँ कि एक पुरुष मंत्री को क्या ये शोभा देता है? क्योंकि जब उन्होंने ये करा तो सबने जूम करके देखा मेरे चेस्ट को कि यहाँ पे बटन है या नहीं। क्या ये शोभा देता है? मतलब मंत्री बैठकर अब औरतों के बटन हैं या नहीं इसके ऊपर बातचीत करेंगे। और उनको भी बता दूं और सबको बता दूं कि जो मेरे कपड़े थे वो पुलिस के पास हैं, इन्वेस्टिगेशन हो रही है, उसमें बटन थे भी और वो बटन खुले भी थे। मैं ये समझ नहीं पा रही कि इस तरीके से क्यों विभव के सपोर्ट में पूरी की पूरी पार्टी आए।
हम्म।
ये वही पार्टी है जो मेरी पार्टी है, ये वही पार्टी है जो हमारे खून और पसीने से बनी हुई पार्टी है।
हम्म।
हम 2012 में निर्भया के लिए सड़कों पे उतरे थे, मैंने खुद लाठी खाई है, बहुत बुरी तरीके से मेरे साथ लाठी चार्ज हुआ था। वो पार्टी आज विभव कुमार को बचाने के लिए अरविंद केजरीवाल जी के साथ सड़क पे उतरती है, महिला नेता सड़क पे उतरते हैं। तो मेरे बहुत सारे सवाल हैं और मैं इस वक्त बहुत आहत हूँ, मैं बहुत अकेली हूँ और मुझे धमकाया गया था कि तुम्हें ख़त्म कर देंगे, पर मैं इतना बता दूँ कि मैं ख़त्म नहीं होंगी, मैं सच बोल रही हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि सच में बहुत शक्ति है और अंत तक लड़ूंगी।
एक पॉलिटिशियन ने ये भी कहा है कि आप पे प्रेशर डल रहा है, एक चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा है कि आप पे प्रेशर डल रहा है कि किसी तरह आप कॉम्प्रोमाइज़ करें। ये कई बार होता है विक्टिम्स के साथ, जब वो बोल जाते हैं तो there is pressure from either from the person who has done the crime और एल्स फैमिली मेंबर्स, या कि आप कॉम्प्रोमाइज़ करो इसे, क्योंकि it is extremely difficult to fight this, you know it too. तो क्या आपको, आप कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए आप तैयार होंगे या आपको जस्टिस चाहिए?
मैम, ये जो मेरी ट्रोलिंग कराई जा रही है, जो विक्टिम शेमिंग कराई जा रही है, जो रोज़ रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करी जा रही हैं, वो मेरा कैरेक्टर असैसिनेशन करने के लिए करी जा रही हैं और वो इसलिए किया जा रहा है जिससे कि मैं दबाव में आऊँ और मैं अपना मैटर ख़त्म करूँ।
हम्म।
यही चीज़ तीन दिन तक मुझे डराया गया था कि अगर तुमने बोला ये तो बहुत बड़ी मशीनरी है, तुम्हें झूठा साबित कर देंगे, सब कुछ होगा, गलत वीडियोस आएंगी, सब कुछ बोला गया था। लेकिन मैं तब भी नहीं डरी और मैं आगे भी नहीं डरूंगी। मैंने जो बोला है एक एक शब्द उस एफआईआर में बिल्कुल सच है और मैं बोल रही हूँ, मेरा पॉलीग्राफ टेस्ट करा दीजिए, मेरा नार्को टेस्ट करा दीजिए, मेरा जो टेस्ट कराना है करवा लीजिए, मैं बिल्कुल सच बोल रही हूँ। और मैं क्योंकि सच बोल रही हूँ, मैं किसी से नहीं डरूंगी। इन्हें ये लगता है कि ये हर इंसान सत्ता के सामने झुक जाएगा, किसी को भी कुछ भी करवा दो, मार दो, पीट दो, उसका कैरेक्टर असैसिनेट करवा दो, उसके परिवार को बुरी तरीके से टॉर्चर करो, क्योंकि इस सब में तो मेरा परिवार के बारे में सोचिए कि मेरे परिवार का क्या हाल हो रहा होगा। लेकिन हम लोग थोड़ी अलग मिट्टी से बने हैं और मैं इतनी सस्ती नहीं हूँ। मेरे साथ जो हुआ वो बहुत गलत हुआ और मैं अंत तक लड़ूंगी। और मुझे पता है इस लड़ाई में मैं अकेली हूँ, मुझे पता है मेरा कोई साथ नहीं देगा, मुझे पता है कि ये लड़ाई मुझे अकेले ही लड़नी पड़ेगी, क्योंकि मैंने सारे सर्वाइवर्स को देखा है, उनको अकेले लड़ते हुए देखा है, उनको वो हर दिन हर पल वो दुख और एक एक डेस्परेशन, एक हेल्पलेसनेस मैंने उनके अंदर देखी है। बट इट्स ओके. इन्हें लगा था कि इस तरीके से मारपीट कर एक फ़ाइटर को ये विक्टिम बना देंगे, लेकिन मैं बताना चाहती हूँ कि मैं फ़ाइटर हूँ, फ़ाइटर थी और फ़ाइटर रहूँगी, अकेले लड़ूंगी, किसी की ज़रूरत नहीं है मुझे, मैं अकेले लड़ूंगी, लेकिन मैं ज़रूर लड़ूंगी।
आप सत्ता के बारे में बात कर रही थी, आ, कुछ लीक्स आई हैं from sources in Aam Aadmi Party कि शायद हो सकता है कि आपको कहा गया हो कि राज्यसभा की सीट आपको you have to give it up क्योंकि किसी और किसी एक खास वकील के लिए वो uh, सीट चाहिए। Was that an issue?
देखिए, अगर मेरी राज्यसभा की सीट उनको वापस चाहिए थी, अगर वो प्यार से मांगते तो मैं जान दे देती। एमपी तो बहुत छोटी बात है। और मेरा अगर आप पूरा करियर देखेंगे तो मैंने कभी भी कोई भी पद की लालसा नहीं दिखाई अपनी ज़िंदगी में। 2006 में इंजीनियरिंग की नौकरी छोड़कर मैं तब जुड़ी थी जब कोई जानता नहीं था किसी को। तीन लोग थे ले दे के, उनमें से मैं एक थी।
तो मैं तब से काम कर, करती आ रही हूँ, ज़मीन पे काम करती आ रही हूँ। 2006 से लेके 2012 तक मैंने सारे ऑपरेशंस रन करे हैं। I was absolutely the most important part of those 3 or 4 people.
Did they not, did you not see any signs of this जब, अ, प्रशांत भूषण, शांति भूषण के साथ वायलेंस हुआ, अ, जब और भी किस्से थे, when it was agitational politics sometimes becomes vicious, right? Did you not see the signs कि ऐसे हो रहा है? I'm not accusing you, but I'm just asking you कि कभी आपको डाउट लग रहा था कि कुछ लोग बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गए हैं, कुछ लोग ज़रूरत से ज़्यादा बुलिंग कर रहे हैं पार्टी में? Did you see signs of this?
So I'll complete the other question first.
Ji, ji.
तो मेरे को एमपीशिप की कोई लालसा नहीं है। ये मुझे प्यार से बोलते तो मैं हर हाल में, अ, रिज़ाइन कर देती, मुझे कोई समस्या नहीं है। मुझे नहीं लगता कि कोई पद में मैं बंधी हूँ, मेरे को लगता है कि मैंने बहुत काम किया है और मैं काम बिना पद के भी कर सकती हूँ। लेकिन जिस तरीके से इन्होंने मुझे मारा और पीटा है, अब चाहे दुनिया की कोई शक्ति लग जाए, मैं किसी भी हाल में रिज़ाइन नहीं करूँगी। मुझे पता चल रहा है, मुझे बताया जा रहा है कि इसी वजह से मुझे कैरेक्टर असैसिनेशन करा जा रहा है, विक्टिम शेमिंग करी जा रही है। मैं बिल्कुल रिज़ाइन नहीं करूँगी। I am the youngest woman parliamentarian in the parliament right now and I will work very hard. मैं बहुत शिद्दत से मेहनत करूँगी और मैं एक आइडियल पार्लियामेंटेरियन कैसी होती है मैं वो बन के दिखाऊंगी। जी।
On the question of did you see signs of it happening?
See, I've been there since 2006. जब हम 2006 में साथ में सब काम करते थे तो एक बहुत अलग तरीके का एनवायरनमेंट था, एक बहुत जोश था, ग्राउंड पे काम करते थे, हम लोगों के बीच में रहते थे। मैंने बताया मैं 7 साल झुग्गियों में रही हूँ और हम सब इस तरीके से काम करते थे। लेकिन जब पावर आती है और सत्ता आती है तो मुझे लगता है उसके साथ बहुत सारी चीज़ें आती हैं और सबसे बड़ी जो चीज़ आती है उसको कहते हैं अहंकार। तो धीरे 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 जब अहंकार आपके सर पे सवार हो जाता है तब आपको शायद ये नहीं दिखता कि क्या सच है, क्या झूठ है, क्या सही है, क्या गलत है। ये साइंस हम लोगों ने देखे हैं और ओवर द इयर्स देखे हैं, पर मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि एक लड़की जिसने कभी इनका तो छोड़ दीजिए किसी का भी बुरा नहीं करा, जो कभी झूठ बोलती ही नहीं है, मेरे लिए ये बात सब जानते हैं, और अगर मुझे कभी मतलब मैं कभी कभी कुछ गलत नहीं करती, ऐसी लड़की जिसको ये सब जानते हैं उसके साथ पहले तो उसको पीटा जाएगा और उसके बाद उसको पूरी तरीके से कैरेक्टर असैसिनेशन करके आइसोलेट करवा दिया जाएगा, ये मैंने कभी नहीं सोचा था।
But did आप जब अहंकार की बात करते हैं, ये किस में आ रहा था? सब में जो ऑफिस बेरर्स थे या कुछ लोगों में?
मुझे तो लगता है कि सब में ही अहंकार बहुत बढ़ गया है, बट मैं ये मानती हूँ कि Everything begins from the top. So I think that हमें बहुत ज़्यादा रीथिंक करने की ज़रूरत है और हमें ज़मीन पे, ग्राउंड पे लोगों के साथ रहने की ज़रूरत है, जो हम पहले करते थे। मैं ये मानती हूँ कि जैसे ही आप लोगों के बीच में रहते हैं और लोगों के साथ काम करते हैं तो उससे जो आपको एक एनर्जी मिलती है, उससे जो आपको इनपुट्स मिलते हैं, उससे जो आपकी सोल की क्लेंजिंग होती है, वो किसी चीज़ से नहीं हो सकती। तो मैं तो यही कहूँगी कि अभी भी वक्त है और बहुत सारी चीज़ें करी जा सकती हैं, अभी भी संभला जा सकता है, क्योंकि अगर देश में एक क्रांति लानी है तो पहले अपने अंदर वो क्रांति लानी पड़ेगी और पहले अपने घर में, अपने पार्टी में वो सारी क्रांति को हमें इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा।
आपने अहंकार की बात की, आपने बिट्रेयल की बात की, right? The creeping sense of entitlement जो आ रही है पार्टी में, और दूसरा बिट्रेयल, जैसे सबने बिट्रे किया आपको। Do you feel that अब जो है whether it is Mister Sisodia, Mister Jain जो अब जेल में है, सब उनको भूल चुके हैं, बिट्रेयल वहाँ से शुरू हुई, बिट्रेयल आप तक आज पहुँची है अब?
जी, मैं तो इस वक्त बहुत ही ज़्यादा बिट्रेड महसूस कर रही हूँ।
एक एक करके सब?
मैं बहुत बिट्रेड हूँ। मैं सबसे, मैं मैं इस वक्त जो महसूस कर रही हूँ, मैं बस यही चाहूँगी कि भगवान ना करे कभी कोई ऐसा महसूस करे, क्योंकि मेरा सब ख़त्म हो गया, मेरा सब कुछ लुट गया। और मैं जहाँ मैंने इतनी मेहनत करी, इतना काम किया, जहाँ पे मैं लोगों के साथ उठती थी बैठती थी, आज वही लोग मेरे परिवार तक पहुँच गए। आज उन्होंने क्या नहीं करा मेरे को डराने के लिए और धमकाने के लिए। मेरा चीरहरण तो मेरा उस घर में हुआ और चरित्र हरण मेरा रोज़ चलाया जा रहा है। तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये कैसे हो गया और क्यों हुआ, और इतनी बुरी तरीके से आप किसी को आ, मतलब ट्रीट करोगे। तो मैं I feel very betrayed, I feel very let down, I feel.
Arvind Kejriwal says that, uh, Swati ji, that there are two versions of what happened on May 13th, और वो कहते हैं कि police investigation free and fair होना चाहिए। तो इसमें there are two versions की बात कह रहे हैं वो, एक आपका वर्जन है और दूसरा किसका वर्जन है?
उन्होंने तो आउट ऑफ कोर्ट ट्रायल कर दिया और मुझे तो दोषी मान ही लिया। भाई जब पूरी की पूरी पार्टी रोज़ मुझे दोषी करार करने में लगी पड़ी है तो वो ये कैसे कह सकते हैं कि फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन हो। मैंने तो सिर्फ एक कॉल करी और मैंने एक कंप्लेंट करी, उसके बाद तो इतने दिन से मैं चुप ही बैठी हूँ, क्योंकि मैं चाहती थी कि फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन हो, पर आज फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन कैसे होगा? क्योंकि हर दिन कभी कोई डॉक्टर्ड वीडियो डालते हैं, कभी कोई सीसीटीवी फुटेज जो कि डॉक्टर्ड है वो डालते हैं, कभी आ, कहते हैं बीजेपी का एजेंट है, कभी कैरेक्टर असैसिनेट करते हैं, कभी धमकाते हैं, तो कैसे फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन होगा?
हम्म।
तो अगर वो रियली में चाहते हैं और चाहते थे कि फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन हो, तो मैं तो बस यही जानना चाहती हूँ, फिर ये पूरी आर्मी ऑफ नेताज एंड ट्रोल्स मेरे पे क्यों छोड़े गए?
हम्म।
भाई एक केस हुआ, उसके ऊपर मैंने कंप्लेंट फाइल करी, कंप्लेंट के ऊपर फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन तो होने दो। आपने तो पूरी की पूरी आर्मी झोंक दी ये प्रूव करने के लिए कि मैं तो झूठ बोल रही हूँ, तो फिर कैसे फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन होगा?
आप you have worked with many victims and as you always know कि विक्टिम्स हमेशा दे वंडर कि जो महिलाएं हैं वो हमारे साथ क्यों नहीं हैं, चाहे परिवार की महिलाएं हों या वर्क प्लेस में जब वायलेंस होता है तो वर्क प्लेस में जो महिलाएं हैं, you always feel that a woman should stand by a woman. Do you feel that Sunita ji हों या फिर आतिशी जी हों, इन दोनों की तरफ से आपके खिलाफ या आपके सपोर्ट में अगर वो नहीं कहीं तो do you feel betrayed by them?
जी, मैं तो बस इतना कह सकती हूँ कि आज मेरे साथ हुआ है, कल पता नहीं किसके साथ होगा। बहुत हिम्मत चाहिए इतने पावरफुल लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए। मैंने आज वो हिम्मत दिखाई है, बट हाँ ये ज़रूर है कि मैं पूरी तरीके से अकेली हूँ। मुझे बहुत दुख होता है जब मैं महिला मंत्री को देखती हूँ टीवी पे ये बोलते हुए कि इसके तो कपड़े नहीं फटे, इसके तो सर नहीं फूटा, ये तो झूठी है, ये तो बीजेपी की एजेंट है। तो मैं, मेरा दिल बहुत टूटता है, क्योंकि मैं ये मानती हूँ कि हर महिला को महिला के साथ खड़ा होना चाहिए। अगर मैं एक बात चिल्ला चिल्ला के, रो रो के, गिड़गिड़ा के कह रही हूँ तो उसमें मेरा क्या फ़ायदा होगा? मैं किसके इशारे पे करूँगी और मैं क्यों करूँगी? इससे मुझे क्या मिलेगा? मेरा करियर ख़त्म हो गया, मैं बर्बाद हो गई। ऐसी सिचुएशन में मैं क्यों बोलूँगी? Why will I lie? So ऐसे टाइम पे भी जो महिलाएं हैं और स्पेशली जो आम आदमी पार्टी की महिलाएं हैं, जो मेरी पार्टी की महिलाएं हैं, वो अगर मेरे साथ नहीं खड़ी हो रही और वो क्या क्या बोल रही हैं, उससे मेरे को बहुत दुख होता है। क्योंकि मैं तो सबसे सारी महिलाएं जो पॉलिटिक्स में हैं, मैं उनको यही बोलना चाहती हूँ, अगर आज हम चुप रहे और हमारे साथ कुछ गलत हो रहा है तो ये बार बार होगा, ये और लोगों के साथ भी होगा, हमारी अगली पीढ़ी के साथ भी यही होगा। तो आज अगर हम लड़ेंगे, हमारे साथ कुछ गलत होता है, तभी जाके तो सुधार होगा। तो मैं उस सुधार के प्रति काम कर रही हूँ और मैं ये मानती हूँ कि महिलाओं को महिला का साथ देना चाहिए, उनका दर्द समझना चाहिए, क्योंकि कोई भी महिला और स्पेशली मैं, जिसका इतना करियर रहा है और जिसने इतनी महिलाओं की मदद करी है, वो क्यों झूठ बोलेगी?
आम आदमी पार्टी जब आई थी तो it was to get rid of this जो दलदल कीचड़ जिसको कहते हैं दूसरी पार्टियों में है, उसका उसको साफ करने के लिए। This is what अब after all these incidents which have taken place, do you feel कि भटक गई है Aam Aadmi Party?
Like I said, right now I am very disappointed. ये पार्टी किसी तीन या चार लोगों की जागीर नहीं है, ये पार्टी मेरे भी खून और पसीने से बनी है और ये मेरी भी पार्टी है और मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी कि इस पार्टी को ठीक करा जा सके और इस पार्टी की जिस तरीके के, अ, जो डायरेक्शन हो गई है कि अगर एक महिला आवाज़ उठाए, पूरी की पूरी कायनात लगा दी जाए कि उसको दबाया जाए, मुझे नहीं लगता कि this is a good culture in any party. अगर कोई केस है और अगर उसके सो कॉल्ड दो वर्जन हैं तो उन दो वर्जन्स को पुलिस को तो इन्वेस्टिगेट करने दो। आपने तो कोर्ट के बाहर ही खुद ही बस वो कर दिया कि नहीं, हो ही नहीं सकता, तो ये ठीक नहीं है। तो मैं ये मानती हूँ कि मेरी पार्टी है और मैं, अ, पूरी कोशिश करूँगी कि इस पार्टी को सुधारा जा सके।
Do you feel that there are others in your party? आप तो लड़ गई, क्या और महिलाएँ हैं या और कोई है जो ऐसे डरे हुए हैं, आवाज़ नहीं उठा रहे, but they are ready to speak up if they have the fear, if they have fear, freedom from fear?
कैसे फ्रीडम फ्रॉम फियर होगा? देखिए ना मेरा क्या हाल किया इन्होंने। एक तो मैं पीटी गई और उसके बाद मुझे पूरी तरीके से मेरा कैरेक्टर असैसिनेट कर दिया गया और मुझे पूरी तरीके से आइसोलेट कर दिया गया। इतनी विक्टिम शेमिंग करी है कि उसकी कोई हद नहीं है। तो कैसे किसी में हिम्मत आएगी? आपने तो मेरे को इस तरीके से करके एक एग्जाम्पल बनाया है कि अगर कोई आवाज़ उठाएगा तो स्वाति जैसा हाल कर दिया जाएगा, और वो भी स्वाति का, जिसने 2006 से काम किया, हर समय साथ रही, कभी कुछ गलत नहीं करा, हमेशा सही के लिए खड़ी रही। उस लड़की का आज उन, उस फाइटर को इन्होंने आज विक्टिम बना के छोड़ दिया, तो कैसे कोई आवाज़ उठाएगा?
स्वाति जी, जिस तरह इट्स पॉसिबल आप कह रही हैं कि विभव सब कुछ जानते हैं, राजदार हैं, you have also been with the party शुरुआत से, आप भी जानती होंगी इनके कई राज, तो अगर विभव को प्रोटेक्ट कर रहे थे तो क्या आपको अपने करीब नहीं रखते? You keep your enemies near you and you keep your friends near you. तो क्या अगर, अ, Arvind Kejriwal is a smart politician, would he not have tried to keep you near the party and not let you fight? क्योंकि आप भी जानती हैं उस पार्टी के राज, चाहे फाइनेंशियल, अ, इरेगुलरिटीज़ का जो आरोप है उन पे, आप भी तो जानती होंगी उस सब के बारे में।
नहीं, पहली बात तो मैं इस तरीके के कामों में ना तो इन्वॉल्व होती और ना ही मैं इस तरीके के कोई राज जानती हूँ, नंबर वन। नंबर टू ये है कि उन्होंने क्यों करा, विभव ने क्या करा, उन्होंने क्या करा, this is a matter of investigation and let the investigation take its own course. All I can say is कि मेरे को नहीं पता है कि क्या फाइनेंशियल धांधली है, क्योंकि मैं किसी भी फाइनेंशियल धांधली में कभी इन्वॉल्व ही नहीं हुई।
हम्म।
तो जब मैं इन्वॉल्व ही नहीं हूँ तो मुझे उस तरीके के राज कैसे पता चलेंगे?
Raghav Chadha is back, did he contact you? क्या उन्होंने बात की आपसे?
मुझसे पार्टी में अ, संजय सिंह जी ने बात करी है, क्योंकि मुझे ऐसा समझ में आ रहा है कि संजय सिंह जी को बोला गया था। बाकी पार्टी में सबने आपस में एक दूसरे से बात करी है, मेरे क्लोज फ्रेंड्स से बहुत लोगों ने बात करी है, लेकिन मेरे से डायरेक्टली सिर्फ संजय सिंह जी ने बात करी।
मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि उड़ती उड़ती खबर है कि तीन लोग हैं जिनके राज्यसभा सीट्स रिज़ाइन करने को रिक्वेस्ट या आदेश दिए गए हैं। एक आप हैं, एक राघव हैं और एक हरभजन जी हैं। Is it true that this is that all three of you have been asked to give up your Rajya Sabha seats?
मैं अपना बता सकती हूँ, मेरे से तो ऐसी कोई भी बात नहीं हुई। और जैसे मैंने बताया था कि अगर मुझसे प्यार से बोलते तो मैं तो जान दे देती, राज्यसभा सीट तो बहुत छोटी बात है।
Finally I'd like to ask you this, जो आपने कहा था about women you know getting into leadership positions, जिस तरह आपके साथ जो हुआ है, क्या इसके बाद would you advise women to come into politics at all?
आज इस देश की संसद में चौदह परसेंट महिलाएं हैं और स्टेट के जो लेजिस्लेचर्स हैं उनमें उससे भी ज़्यादा कम महिलाएं हैं। तो ये सब कुछ होता ही इसलिए है क्योंकि महिलाएं पॉलिटिक्स में बढ़ चढ़ के हिस्सा नहीं लेती हैं। मैं सबसे अपील करूंगी, सभी महिलाओं से अपील करूंगी, जब तक हम पचास परसेंट संसद में और लेजिस्लेचर्स में नहीं होंगी तब तक मुझे नहीं लगता ये देश आगे बढ़ सकता है, और तब तक इसी तरीके से यही होगा महिलाओं के साथ। तो मेरी सबसे अपील है, बढ़ चढ़ के पॉलिटिक्स में हिस्सा लीजिए। मेरी ये भी अपील है कि आगे बढ़िए, और अगर आप कोई पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा हैं और आपके साथ कुछ गलत होता है तो आप आवाज़ ज़रूर उठाएं, क्योंकि हम सब पॉलिटिकल पार्टीज़ का हिस्सा बनती क्यों हैं? हम कुछ बदलाव चाहते हैं तभी तो हम हिस्सा बनते हैं, नहीं तो एक इंसान, आम इंसान अपने घर पे या अपने एक नॉर्मल जो बाकी लोग काम करते हैं उसमें रह सकती है।
हम्म।
वो इतना संघर्ष करके एक पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा सिर्फ एक बड़े बदलाव के सपने के साथ ही तो बनती है। तो अगर हम आज जहाँ हैं वहाँ बदलाव नहीं कर पाए तो फिर किस तरीके से इस देश में बदलाव होगा? और ऐसे अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ में मारा पीटा जाएगा और उसके बाद भी आपको दबाया जाएगा कि चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, नहीं तो तुम्हें ख़त्म कर दिया जाएगा, तो देश कैसे आगे बढ़ेगा? तो मेरी तो सारी महिलाओं से यही अपील है, अगर किसी महिला के साथ कुछ गलत हो रहा है आप उसकी बात सुनें, उसके साथ खड़े हों। और दूसरा, ज़्यादा से ज़्यादा आप पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट कीजिए। आज हम जो बदलाव करेंगे वो नींव होगा आगे हमारे आने वाली पीढ़ी की महिलाओं के लिए, उनकी वो बच्चियों के लिए, उनके लिए हमें लड़ना है और आज हमें बदलाव करना है।
जहाँ बहुत सी जहाँ आपकी पार्टी ने आपको कम्प्लीटली बिट्रे कर दिया, आइसोलेट कर दिया, वहीं दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ हों या फिर महिला वर्कर्स हों और सोशल वर्कर्स, वो सब आप आपके साथ खड़े हो, खड़ा होना चाहती हैं, they want to support you.
But you will probably hesitate कि अगर कोई बीजेपी से है तो नहीं करूँगी मैं क्योंकि I'll be called a BJP agent, या फिर कोई कांग्रेस से हो तो no I be called a Congress agent. तो that might make you hesitate in taking steps to take their support. ऐसे है क्योंकि एलजी ने भी कहा है that he wants to help और he wants he supports you, तो are you hesitant in taking people's help?
ऐसा कुछ नहीं है, मैं कोई हेजिटेशन नहीं है मेरे अंदर।
Hmm.
और बट हाँ, ये ज़रूर है कि इस वक्त मैं जो बस एक ही फीलिंग बहुत ज़्यादा फील कर रही हूँ, मैम, मैं बहुत स्ट्रांग हूँ और मैंने बहुत बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ ज़िंदगी में लड़ी हैं और मैं कभी डरी नहीं किसी से, लेकिन पहली बार ज़िंदगी में मैं अंदर तक टूट गई हूँ। मतलब जिस लेवल की एंग्जाइटी मुझे हो रही है, मेरे को, मैं बहुत सर्वाइवर से मिलती थी, वो हमेशा बताते थे, तो मेरे को वो बात समझ नहीं आती थी। I am feeling very anxious, मैं बहुत एंग्जाइटी है मुझे, मुझे इस वक्त डर लग रहा है, मुझे एक बहुत सेंस ऑफ बिट्रेयल है और मुझे ऐसे अंदर से लग रहा है कि मैं अंदर से टूट गई हूँ, कि मेरा सब कुछ ख़त्म हो गया और मैं बहुत ही ज़्यादा विक्टिमाइज्ड हूँ। तो इस वक्त फ्रैंकली मैं ये नहीं सोच पा रही कि कौन मेरी मदद कर रहा है, कौन नहीं कर रहा। मुझे बस जो दिख रहा है वो बस ये दिख रहा है कि जिनके लिए मैंने इतना कुछ किया, जिनकी साथ मैंने हमेशा दिया, जिनके लिए मैंने, मैं जान दे सकती थी, उन लोगों ने आज मेरे साथ क्या किया। तो unfortunately right now I am in that circle which every victim probably goes through, where I am feeling very victimized and all my thoughts unfortunately are right now around that.
You keep reliving that incident of May 13th?
Every day at 6 a.m. dot, I wake up. And I wake up with a very, very, very horrible feeling in my stomach. I'm feeling anxiety almost the entire day. Uh, मेरा पूरा परिवार तहस नहस हो रखा है। मेरी माँ है और उन्होंने मुझे बहुत uh, मुश्किल से बड़ा करा है। मेरे घर में मेरी बहन है, हम दोनों हैं बस, और uh, वो सिंगल पेरेंट रही हैं और उन्होंने बहुत बहुत कुछ देखकर, और हमारे पास कोई संसाधन नहीं है, उन्होंने अकेले मुझको बड़ा करा है। मैं अपने परिवार में अपनी मासी के भी बहुत करीब हूँ, वो भी मेरी माँ जैसी हैं। आज उनके अगर आप हाल देख लें तो उनको देख देख के मुझे और मतलब कहीं ना कहीं मैं बार बार और कमज़ोर होती हूँ। वो रो रही हैं, लेकिन वो रोते हुए भी बार बार मुझे यही कह रही हैं कि हम लड़ेंगे। They are also very strong, I am also very strong, but जब इतनी बड़ी घटना आपके साथ हो जाती है तो कहीं ना कहीं आपका पूरा स्ट्रेंथ खिंच जाती है। But like I said, they tried their level best to make an make a victim out of me. They have tried their level best to completely finish me.
But I won't allow that to happen. I have the support of my family and मुझे पता है कि मैं सच बोल रही हूँ, तो क्योंकि मैं सच बोल रही हूँ मेरे को पूरा विश्वास है कि भगवान मेरे साथ है और आगे भी मेरा साथ देगा। जब मैंने ये स्टेप लिया तो मैंने ये नहीं सोचा कि मेरे करियर का क्या होगा, मैं कहाँ जाऊँगी, मेरे तो कोई साथ नहीं देगा, कौन मेरा साथ देगा कौन नहीं देगा। मैंने ये सब नहीं सोचा और मैं ये बिल्कुल नहीं सोचूंगी। और मैं सारी महिलाओं को यही कहना चाहती हूँ, अगर किसी ने आपको पीटा है तो उसके खिलाफ़ आपको एक्शन लेना ही चाहिए, चाहे उसके बाद जो आपके साथ हो वो देखा जाएगा। क्योंकि अगर आज आप चुप हो गई तो उसकी हिम्मत इतनी बढ़ जाएगी कि वो आगे चल के पता नहीं किसी के साथ क्या कर दे।
Finally, what do you want at this stage? Do you want, of course you want justice, but do you want even to see in uh, custody? Do you want the people, you are saying एक कोई कंस्पिरेसी है, वो अकेले नहीं कर सकता, ऐसे हिम्मत नहीं होगी कि सीएम के रेजिडेंस में वो मार पिटाई करे। Do you want more people to be arrested? What do you want right now?
I just want a proper investigation in the matter. मैंने बिल्कुल सच बताया है कि मेरे साथ क्या हुआ और कहाँ हुआ और उस घर में कौन थे, तो ये सारी बातें मैंने बताई हैं। मैं चाहती हूँ प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो। ना मैं किसी को क्लीन चिट दे रही, ना मैं ये कह रही कि इन्होंने करवाया, क्योंकि मैं कौन होती हूँ बोलने वाली। भाई मैं वहाँ थी, मुझे बुरी तरीके से पीटा गया, मैं चीख चिल्ला रही थी, मेरा कोई साथ नहीं दिया गया, कोई मुझे बचाने नहीं आया, और उसके बाद भी मेरे पे अटैक पे अटैक पे अटैक कराए जा रहे हैं। तो ये सब कुछ है, ये मेरे को लगता है सब देख रहे हैं, मैं भी देख रही हूँ। अब तो दिल्ली पुलिस प्रॉपरली जांच करके बताएगी कि क्या हुआ, क्यों हुआ और कैसे हुआ। बिकॉज फैक्ट तो यही है ना, at the end of the day आप कितने भी झूठ बोल दीजिए, आप कुछ भी कर दीजिए, आप, मेरे को पता है बहुत बड़े लोग हैं, आप ओवरनाइट किसी को भी ख़त्म कर सकते हैं, आप उसका कैरेक्टर असैसिनेट कर सकते हैं जो आप मेरे साथ कर रहे हैं, लेकिन सच तो सच ही रहेगा। वो सीसीटीवी फुटेज कहाँ है, वो डॉक्टर्ड वीडियो जो रिलीज़ करी गई उसकी पूरी वीडियो कहाँ है, वो जैसे ही सामने आएगा तो सच पूरा हो जाएगा। वहाँ पे और भी लोग थे, वो क्या कह रहे हैं वो भी तो देखना पड़ेगा। और जो ये दिखाया जा रहा है कि देखिए ये तो इसको ये अपशब्द बोल रही है, तो सिक्योरिटी वाले ये तो बताएंगे ना कि मैं पहले गई, उसके बाद विभव गया, उसके बाद कितनी देर के बाद सिक्योरिटी को अंदर बुलाया गया। तो वो जो वीडियो है वो तो पूरे, मैं वहाँ पे एक सवा घंटे डेढ़ घंटे थी, उसका तो एक मिनट भी नहीं दिखाया।
But why do you think anybody would do this? मतलब आपके पास था क्या जो आप पे इतना वायलेंस किया जाए? Like maybe do you have power, do you have knowledge, do you have information जो आपसे निकालना चाहते हैं? क्या, क्यों पीटा गया आपको?
So now because Delhi police को मैंने एक कंप्लेंट दी है and they are investigating the matter, so I will cooperate with the Delhi police and जो भी मैंने मुझे लगा वो सब कुछ मैं दिल्ली पुलिस को बता रही हूँ एंड दिल्ली पुलिस को इन्वेस्टिगेट करने दीजिए because on the motives.
On the motives.